Hi guys and welcome to Soni Swole Friend, आज हम देखेंगे How to remove facial hair जो हमारे हमारे चैरे के बाल होते हैं उसको हम कैसे remove कर सकते हैं How to remove facial hair naturally and instantly at home हम घर पे सीखेंगे कि हम कैसे facial hair जो हमारे यहाँ तरह में हमारे बाल होते हैं लोगों के चीन यहाँ पे बाल होते हैं और यह मेरे चीन पर भी बाल आते है तो हम कैसे घर पर हम रिमूब कर सकते है वो भी नाच्रल तरीके से और जितने भी मैं इसमें इंगीडेंस यूज़ के हैं वह हमारे कीचन में अवेलेबल है हमारे के चीनी यानि की शूगर और हनी मैं और हनी यूस यूज़ ऑफ बस तीन चीज़ और हम वेक से हमारा एक से अब इसाइना से शूगर वेक से चीन हैं और अपड लिलिपर हो से जो गट इड़ औफ फेशिल है अट हो एट नाचुरल नाचुरल प्रोसीजर हम घर पी कैसे अपने चेहरे के अंचाहे बालों को हटा सकते हैं कर दो नके बाल्य किसी मेश के अचम आछे जनके सफलरा का आप कोश्य पर स躲्गाइब स्सक्राइब सब्सक्तिर्स साओर हो क्योंकि मेरे बालय कहले कीन पुल th ?" लगता है तो ब्लैकनेस से लगता है यहां पर लिसके लगता है तो अगर फांडेशल लगाएंगा विवी कीम लगाएंगे तो और ज्यादा बाल हमारे दिखते हैं तो और इससे क्या होगा आपके जो फेशिल हेर है वह भी रिमुब होगे नैचुरली और साहथ ही साहथ या कि एक आपके जितने भी घ्रिचे अज़ इसकिन को भी क्या है और निठाई बेख दर्ट होती है या स्किन के जो सक्षड होते हैं थो कि निकलता है क्योंकि जो चीनी है वो एक तरहा अपना से एक्सफोलियेटर का काम करती है कि माइग ढ़ देखिए है और हमाई स्किन को मौशिराइज करता है और इसके बाद कोई भी ऐलावीरा जल लगा ले अन्ति सेप्टिक को आप रूस वॉटर लगा ले अगर आपके स्किन ऑईल है या आक्ने पॉटन है तो आपके सिर्णेट आप ज़रूर आपके स्किन को अपास रखें वह आपके स्कि है नाचुरली एटोम कष्टाइब लग् util है तो अबर सब्सक्राइब करने हो एक या मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबस्काइब तो मी डा सबस्क्राइब तां लेगे चैनलन प्रेसि परक्रफिप मेरे लेटेस्ट अपकंविड जा उसकी आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो सबसे पहले हमको चाहिए होगा एक चम्मज शूगर यानि की चीनी, हाफ चम्मज हम लेंगे हनी और इसमें डालेंगे पानी और सारे इंग्रीडेंस को मच्छे से मिक्स करेंगे मैंने सारे इंग्रीडेंस को अच्छे से मिक्स कर लिया है, अब हम इसे 10-15 सेकंड तक माइक्रोवेब में हीट करेंगे हमें इतना हीट करना है कि जितने हमारा चीनी है वो अच्छे से घुल जाए हमारा जो है यह शूगर यह मैंने इसको 10-15 सेकंड तक हीट किया था आप देख सकते हैं मैं इसली से छूप आ रही हूँ और इसकी कंसिस्टेंसी ऐसे है जैसे हमारी हनी की होती है और आपको यह लेनी है स्टिक लेनी है आइसक्रीम स्टिक लेनी है कोई सी भी आप ले सकते हैं तो आप देख सकते हैं मेरे यहां पर बाल है छोटे छोटे आप देख सकते हैं यहां पर मेरे बाल है तो मैं यहां से और यह मैंने एक टीशू पेपल लिया है आप इसको मैं अपने जो था बालों के डिरेक्शिन वह अच्छे से प्रेस करूँगी और इसको अपोजिर साइड हम पुल कर देंगे इसमें आप देख सकते हैं यह मेरा काफी क्लीन हो गया आप देख सकते हैं इसमें मेरे बाल आ गया है इस विजीबल और नॉट यह बहुत हलके हलके बाल थे मेरे इसमें आइटिंक विजीबल नहीं हो रहे है बट इसमें में को शो हो रहे है आप देख सकते हैं इसको मैं बड़ा सा बढ़ाती हो आप देख सकते हैं आपर मेरे कोई बाल नहीं है पहले इसको इस साइड मेरे बालों का डिरेक्शन इस साइड है तो अपोजी साइड हम पुल करेंगे अब देख सकते हैं मेरे याके बाल क्लीन हो गए हैं एक बड़ निकाल देती हूं मैं अब यहां पे चिन पे बहुत बाल आते हैं अब में चिन पे कोई बाल नहीं है बहुत चोटे बाल आते हैं और यह मैंने निकाले थे चिन के बाल आप देख सकते हैं यहां पे इस साइड डिस देख सकते हैं यहां पे मैंने बाल जो है निकाले थे और अब जब भी वैक्स करत अपको आपको पास अलोविया जल नहीं है तो आप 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 आपको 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 आपक तो एस्टेंजेंट बहुत अच्छा है आपके लिए जिसमें टीट्री ओयल होता है तो यह में अच्छा से मसाज करके छुड़ा रही हूं तुमें इस पेस के सारे बालब निकल गए अच्छे से तो आपने देखा कि आप फेशे लिहर कितनी एजली रिमूव कर सकते हैं वह पर अपने नहीं होता है आप इसली चूप आएंगे 10-15 सेटिंद माइक्रोवेव में हीट करें यह आपकी पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप गरम एक बाउल में डबल बॉयलर से आप पानी में पानी गरम करें उसमें और इसके ओपर यह बाउल रखते कटोई रखते औ हैं और पेले टेस्ट कर लें कि अब आपको कोसा कोसा होजाए यृणिक लुक्वण होजाए इतना ही थो जो आप हाल से आप छूपा आपको अपको अब लगाए फॉनसी के यह यजूदी नहीं को अपने लगाए लगर के detail का लें कि अगर आप मैटल कर लें तो बहुत जल और अपर लिप्स हेर चीन हेर अट होम नाचुरली और इस्टेंटली तो मिलते हैं किसी नही होम्यामेडी के साथ तिल दन बाबाय और स्टें हेल्दी स्टें बीटिफुल बाबाय